मुलायम सिंग यादों के इस सपा पार्टी को जितना इस साल या निकी 2019 के लोग सभा चुनाओं में नुक्सान हुआ शायद इससे पहले इतना जादा नुक्सान उन्हें कभी नहीं हुआ भाई जब एक व्यक्ति के पीछे आप पूरी समाजवादी पार्टी लगा देंगे तो यही होना है अब आप हमारा इसारा समझ चुके होंगे जी हाँ हमारा इशारा है दिनेस लाल यादो निरहुआ की तरफ और वही बात अब मुलायम सिंग यादो अखिलेश यादो डिमपल यादो से कह रहे हैं अभी हाल ही में हुई सपा की मिटिंग में मुलायम सिंग यादो सभी पर भड़ग गये खास कर अखिलेश यादो और डिमपल यादो पर जी हाँ अखिलेश यादो और डिमपल यादो ने सारा फोकस अपने एक ही गड़ में रखा वो भी आजम गड़ में जिसकी वज़े से वो पूरी तरह से पार्टी में कहां-कहां चुनावी रैलिया करनी हैं किस किस छेत्र में चुनावी रैलियों का ज़्यादा असर होगा इन सब को ध्यान न देते हुए सिफ आजयमगड में ध्यान दिया और इस वज़े से सपा के हाथों इस साल 2019 में सिर्फ 5 सीटे आई है जिसे लेकर मुलायम सिंग यादो काफी गुस्से में दिखे आप में हाँ ये बता दे कि सीट बटवारे को लेकर भी अखिले सियादो पर मुलायम सिंग यादो जम कर बरसे उनका ये साफ कहना था कि अखिले सियादो की लापरवाही की वज़े से आज सपा को ये दिन देखने पड़ रहे है कहां तो इस से बहतर हालत में मायावती की बस्पा है जो सपा से तीन गुनी जादा सीट लेकर आज कम से कम एक ऐसे पोजीसन पे तो है जहां पर वो ये कह सकते हैं कि उनके हाथ कुछ है लेकिन सपा के हाथ तो कुछ भी नहीं है मुलायम सिंग यादो का साप कहना था कि अगर सपा के अध्यक्ष अखिलेश यादो ने सारी बारीकियों को ध्यान दिया होता तो उन्हें समझ आ गया होता कि सीटो के बटवारों से लेकर चुनावी रैलियों का क्या महत्व होता है और इन सब को लेकर कहीं न कहीं मुलायम सिंग का गुस्सा जायज है तो ऐसे अब ये देखना दिल्चस्प होगा कि अखिलेश यादों की आगे की रणीती क्या होती है भोचपुरी जगत की होट और मसालेदार गौसिप के लिए हमें सब्सक्राइब करना बिल्कुल न भूली